जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आइए इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपके बीएड सेकेंड सेमेस्टर का सब्जेक्ट Inclusive education का फर्स्ट यूनिट का एक इंपॉर्टेंट सवाल जिसे हर साल पूछा जाता है। वो सवाल क्या है दोस्तों? समावेशी शिक्षा के बारे में, यानी Inclusive education के बारे में। तो इसमें हम जानेंगे Inclusive education का अर्थ, इसकी परिभाषा, विशेषताएं, उद्देश्य, महत्व और एक सवाल जो अक्सर पूछा जाता है, समावेशी शिक्षा और विशेष शिक्षा में क्या अंतर है? What is the difference between inclusive education and special education. तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को Inclusive education का पहला पॉइंट और देखते हैं कि समावेशी शिक्षा क्या है। दोस्तों, lucknow university के BEd second semester, Gorakhpur Deendayal Upadhyay के BEd second semester, BU Jhansi का बीएड सेकेंड ईयर का एक सब्जेक्ट है Inclusive education, जिसका ये पहला यूनिट है, समावेशी शिक्षा की अवधारणा, उद्देश्य, अर्थ, परिभाषा। ठीक है, तो देखिए आसान सी भाषा में समझ आइए कि समावेशी शिक्षा कहते किसे हैं। ऐसी शिक्षा व्यवस्था जिसमें सभी प्रकार के बच्चे पढ़ते हो, चाहे वो स्पेशल चाइल्ड हो चाहे वो नॉर्मल चाइल्ड हो, विशेष बच्चे या फिर साधारण बच्चे, सभी बच्चे एक साथ पढ़ते हैं। अब आप कहोगे सर ये विशेष बच्चे कौन होते हैं, स्पेशल चाइल्ड कौन होते हैं? तो वे बच्चे जिसके अंदर कुछ डिसेबिलिटीज़ होती है, जिन्हें एजुकेशन में कुछ स्पेशल नीड्स होती है। अगर आपने सीटेट का कभी पेपर दिया होगा या सीटेट में पढ़ा होगा तो एक आप कई बार वर्ड सुनते हैं डिसकैलकुलिया, वो बच्चे जिनको गणना करने में असुविधा होती है, डिस्ग्राफिया, डिसलेक्सिया, ये वो बच्चे हैं जिनको इसमें दिक्कत होती है, उनको लिखने में पढ़ने में दिक्कत होती है। या इसके अलावा हैंडीकैप, जिन जो बच्चे चल नहीं पाते, चलने में दिक्कत होती है, मंद बुद्धि, सुनने में दिक्कत, देखने, तो ऐसे बच्चे जिनको पढ़ाने के लिए कुछ स्पेशल हेल्प की ज़रूरत होती है, स्पेशल नीड की ज़रूरत होती है, उन्हें हम स्पेशल चाइल्ड कहते हैं, उन्हें हम विशेष विद्यार्थी या विशेष चाइल्ड कहते हैं, उन्हें अपंग या विकलांग नहीं कहते हैं। ये नेगेटिव वर्ड होता है, इसीलिए एक नया वर्ड स्पेशल चाइल्ड उन्हें कहा जाता है, विशेष विद्यार्थी कहा जाता है, क्योंकि उन्हें पढ़ाने के लिए एक स्पेशल नीड की ज़रूरत होती है, उन्हें एक स्पेशल नीड होती है। ठीक है, तो ऐसी क्लासरूम जहाँ पे स्पेशल एजुकेशन और नॉर्मल एजुकेशन एक साथ दी जाती है, ऐसा क्लासरूम जिसमें स्पेशल चाइल्ड और नॉर्मल चाइल्ड एक साथ पढ़ते हो। आजकल क्लासरूम में देखें, चाहे बच्चा आप मान लीजिए कोई हैंडीकैप हो जिसके हाथ सही नहीं है, पैर सही नहीं है, वो भी आपके साथ ही पढ़ता है। तो ऐसी शिक्षा व्यवस्था को समावेशी शिक्षा कहते हैं। और आरटीई एक्ट 2009 की बात करें या एनईपी 2020 की बात करें, Inclusive education पे बल देता है। केवल विशेष बच्चों को एक साथ पढ़ाएंगे तो वो स्पेशल एजुकेशन कहलाएगा, जब दोनों को मिला के कहेंगे तो ये समावेश होता है, ये इंक्लूसिव होता है, तो इसको Inclusive education कहते हैं। अब आइए, समावेशी शिक्षा उस शिक्षा को कहते हैं जिसमें सामान्य विद्यालयों में बाधित एवं सामान्य बालक एक साथ रहकर शिक्षा प्रदान करने का कार्य किया जाता है। ठीक है, सामान्य विद्यालय में सामान्य बालक और बाधित बालक एक साथ इनको शिक्षा दी जाती है, इसे समावेशी शिक्षा कहते हैं। ऐसे बालक जो सामान्य बच्चों से शारीरिक, मानसिक और सामाजिक क्षेत्र में कुछ अलग होते हैं, विशिष्ट बालक कहलाते हैं। ऐसे बालक जो सामान्य तौर पे सामा-, सामाजिक रूप से, शारीरिक रूप से या मानसिक रूप से थोड़े से अलग होते हैं, उन्हें विशेष बालक कहते हैं। चिल्ड्रन विथ स्पेशल नीड्स उन्हें कहते हैं। इन्हीं विशिष्ट बालक और सामान्य बालक को एक साथ एक ही विद्यालय एवं कक्षा में दी जाने वाली शिक्षा समावेशी शिक्षा कहलाती है। इन्हीं विशेष बालकों को सामान्य कक्षा में शिक्षा देने का क्या कहता है, समावेशी शिक्षा कहलाती है। ओके, चलिए थोड़ा सा और इसको एक्सप्लेन करेंगे। शिक्षा का समावेशीकरण यह बताता है कि विशेष शैक्षणिक आवश्यकता को की पूर्ति के लिए एक सामान्य छात्र एक और एक दिव्यांग को समान शिक्षा प्राप्ति का अवसर मिलना चाहिए। दोनों को समान शिक्षा का अवसर मिलना चाहिए, दोनों को समान शिक्षा प्राप्त करने का अवसर मिलना चाहिए। पहले समावेशी शिक्षा की परिकल्पना सिर्फ विशेष क्षेत्रों के लिए की गई थी, लेकिन आधुनिक काल में हर शिक्षक को इस सिद्धांत को विस्तृत दृष्टिकोण में अपनी कक्षा के व्यवहार में लाना चाहिए। हर एक शिक्षक को क्या करना चाहिए भाई, अपने कक्षा के व्यवहार में लाना चाहिए। चलिए एक लास्ट पॉइंट देख लेंगे, समावेशी को कंक्लूड करने वाले हैं हम यहाँ पे, उसकी परिभाषा, उसके अर्थ को, कि समावेशी शिक्षा वह शिक्षा होती है जिसमें सामान्य बालक बालिकाएं तथा विशिष्ट बालक बालिकाओं को एक ही विद्यालय में बिना किसी भेदभाव के साथ शिक्षा ग्रहण करते हैं। जब ऐसे बच्चे, तो उसे हम क्या कहते हैं, समावेशी। समावेशी शिक्षा समझ गए आप। सामान्य बालक बालिका और विशेष बालक बालिका दोनों एक ही साथ एक ही कक्षा में शिक्षा हासिल करते हैं, उन्हें समावेशी शिक्षा कहते हैं। इसकी परिभाषा की बात कर ले दोस्तों, स्टीफन तथा ब्लैक हर्ट ने कहा था कि शिक्षा की मुख्य धारा का अर्थ बाधित, चाहे वो पूर्ण रूप से बाधित हो या अल्प रूप से, बा-, बाधित बालकों की सामान्य कक्षाओं में शिक्षण व्यवस्था करना। शिक्षा का मुख्य धारा का अर्थ है भाई बाधित बालकों को और सामान्य ब-, बालकों की कक्षा में शिक्षा का व्यवस्था करना। यह समान अवसर मनोवैज्ञानिक सोच पर आधारित है, जो व्यक्तिगत योजना के द्वारा उपयुक्त सामाजिक मानकीकरण और अधिगम को बढ़ावा देती है। अब यहाँ पे समझिए क्या है, सबसे पहले ना उन्हें एक सिंपैथी की भाव नहीं मिलेगी। जैसे मान लीजिए कोई बच्चा अगर शारीरिक रूप से बाधित है, वो हमारे साथ प-, पढ़ रह के पढ़ेगा तो वो खुद को समाज से अलग नहीं माने, वो मानेगा कि हम भी उतने ही सकता है। मान लीजिए कोई बच्चा है जिसका हाथ में थोड़ी सी प्रॉब्लम है और वो क्लास में टॉप कर रहा है या क्लास में अच्छा नंबर ला रहा है, तो वो कहेगा भाई मेरा भ-, मेरा भले हाथ सही नहीं है तो क्या हुआ, मैं उनसे बेहतर हूँ पढ़ने में, मतलब मेरे अंदर कोई कमी नहीं है। तो उसको क्या आएगा, कॉन्फिडेंस आएगा दोस्तों। अगला देखिए, स्टैनबैक एम स्टेक ने अपने विचार में क्या कहा था, समावेशी विद्यालय अथवा पर्यावरण से अभिप्राय ऐसे स्थान से है जिसका प्रत्येक व्यक्ति अपने को सदस्य मानता है। प्रत्येक व्यक्ति अपने को सदस्य मानता है, जिसको अपना समझा जाता है, जो अपने साथियों और विद्यालय कुटुंब के प्रत्येक सदस्य की सहायता करता है और जब उसको ज़रूरत पड़ेगी तो वो सहायता लेगा। तो क्या भाई सदस्य की सहायता करता है और अपनी शिक्षा प्राप्ति संबंधित आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु उनसे सहायता प्राप्त करता है। ठीक है, प्रत्येक व्यक्ति अपने आप को सदस्य माने और दूसरों की सहायता करे, जब खुद की जरूरत पड़े तो उनसे सहायता ले। वास्तव में यही क्या है भाई, समावेशी है। यही हमारा क्या है, समावेशी विद्यालय है। तो ये इन लोगों ने समावेशी की इस तरीके से परिभाषा दी थी। और आप आसान से शब्दों में समावेशी को क्या समझेंगे, जहाँ पे बाधित बालक और सामान्य बालकों की एक ही कक्षा में शिक्षा दी जाती हो, इस शिक्षा व्यवस्था को समावेशी शिक्षा कहते हैं। माइकल एफ जियोन ग्रेक ने क्या कहा था, समावेशी शिक्षा से अभिप्राय उन मूल्यों, सिद्धांतों और प्रथाओं के समूहों से है जो सभी विद्यार्थियों को, चाहे वो विशिष्ट हो अथवा नहीं, प्रभा प्रभावकारी और सार्थक शिक्षा पे बल देते हैं। ठीक है, दोनों को एक साथ एक शिक्षा प्रभावकारी और अ, सार्थक शिक्षा देने पे बल देते हैं। इस शिक्षा व्यवस्था को क्या कहते हैं भाई, Inclusive education यानी कि समावेशी शिक्षा कहते हैं। अब इसकी कुछ विशेषताओं की बात करें तो अब तक तो आपने समझ लिया होगा कि सभी के लिए विद्यालय, ये समावेशी शिक्षा की एक विशेषता है कि ये सभी के लिए विद्यालय देता है भाई, चाहे आप बाधित हो या सामान्य हो, ये विद्यालय सभी के लिए देता है। विभिन्नताओं का पहचान तथा देखभाल करना, हम विभिन्नताओं को पहचान करते हैं, उनकी देखभाल करते हैं। ठीक है, विशिष्ट बालकों को किसी विकृति, अ, विशिष्ट बालकों को या एंड सपोर्ट टू, अच्छा हाँ, स्वीकृति, यहाँ पे स्वीकृति होगा, जो विशिष्ट बालक है उन्हें स्वीकार करना, एक्सेप्ट कर लीजिएगा, accept, accept and support to the special education. तो जिन जो बालक के विशिष्ट हैं उनकी स्वीकार करना है और उनको सहयोग देना है, ये समावेशी शिक्षा की विशेषता है। शिक्षा का मौलिक अधिकार, शिक्षा एक मौलिक अधिकार है, हमें स्पेशल बच्चों को भी शिक्षा देना है, ये इसकी विशेषता है। विभिन्नताएं कोई समस्या नहीं, अगर किसी बच्चे के अंदर कोई प्रॉब्लम है तो वो समस्या नहीं, मतलब कोई विभिन्नता है, कोई डिसेबिलिटीज़ है तो वो समस्या नहीं है, फिर भी वो पढ़ सकता है। शिक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से वो एक समस्या नहीं है। ठीक है, नीतियों का नियोजन, स्ट्रॉन्ग पॉलिसीज एंड प्लानिंग, जो भी सरकार की नीतियाँ होती हैं उसे हम क्या करते हैं, उसे नियोजित करते हैं। तो ये समावेशी शिक्षा की क्या हो गई, विशेषता हो गई। कुछ अन्य विशेषता या महत्व कह लीजिए, इसी के आधार पर आप लिखेंगे। शारीरिक रूप से बाधित बालक सामान्य बालक के साथ सामान्य कक्षा में शिक्षा ग्रहण करते हैं। अपंग बालकों को अलगाव से रोकना, ठीक है, जो बालक बाधित होते हैं उनको अलगाव से रोकना, रोका जाता है इसमें। विशिष्ट एवं सामान्य बालक को समान अवसर प्रदान करना, ठीक है। विशिष्ट बालकों को भी सामान्य की भांति आत्मनिर्भर बनाना, ये भी आत्मनिर्भर बन सकते हैं। कोई अगर मान लीजिए कोई चल फिर नहीं सकता, फिर भी वो कंप्यूटर का अच्छा जानकार हो सकता है, ठीक है, वो भी अच्छी डिज़ाइन कर सकता है, वो भी अच्छा सिंगिंग कर सकता है। तो ये क्या भाई, आत्मनिर्भर उनको बनाना है। समावेशी शिक्षा विशेष शिक्षा का विरोधी है। विशेष शिक्षा का विरोधी है समावेशी शिक्षा का मतलब, विशेष शिक्षा ये कहता है कि जो ऐसे बालक हैं उनको अलग से पढ़ाइए, अलग क्लासरूम में पढ़ाइए, जबकि समावेशी कहता है कि नहीं नहीं, अलग पढ़ाने की जरूरत नहीं है, हमारे साथ ही पढ़ाइए। विशिष्ट बालकों के जीवन यापन का स्तर ऊंचा उठाना तथा उन, उनके नागरिक अधिकार की सुनिश्चित करना, वो भी हमारे देश के नागरिक हैं, उनके अधिकारों को सुनिश्चित करना। किस क्षेत्र में कार्य करता है, what are the scopes of inclusive education, इसका क्षेत्र की बात कर लेते हैं। देखिए, अस्थि बालक मतलब जिनकी हड्डियों में प्रॉब्लम हो, जो खड़े नहीं हो पाते, जो चल फिर नहीं पाते, अस्थि बाधित बालक, ठीक है, एस ये उनका क्षेत्र समावेशी शिक्षा का एक क्षेत्र है। स्वर्ण बाधित जिनको सुनने में दिक्कत होता है, दृश्य, दृश्य अथवा एक मतलब जिसको दिखाई नहीं देता या कम दिखाई देता या एक आंख वाले, इनके लिए भी हम शिक्षा दे सकते हैं। तो ये उसका क्षेत्र है। पहला अस्थि बाधित बालक, स्वर्ण बाधित बालक और दृश्य बाधित बालक, ठीक है। मानसिक मंदित बालक जो मानसिक रूप से थोड़े से मंद बुद्धि हैं, थोड़े से कम सोच सकते हैं, उतने क्रिएटिव नहीं होते हैं। विभिन्न प्रकार के अपंग, श्रवण दृष्टिकोण अति बालक, ये बहुबाधित भी कहलाते हैं। जो मान लीजिए जिसके अंदर कई कमियां हो, कई बाधिताएं हो, ठीक है, तो वे बालक, ये सब क्या है भाई, Inclusive education के क्षेत्र हैं। इन क्षेत्रों में Inclusive education को कार्य करना पड़ता है। अधिगम असमर्थी बालक, कुछ बच्चे शारीरिक रूप से ठीक होते हैं लेकिन समझ नहीं पाते, सीख नहीं पाते, पढ़ नहीं पाते, तो ये भी क्या है भाई, एक उनकी विशेषता है। बाधिर बालक जिन्हें संप्रेषण में निपुणता तथा पढ़ना सीख लिया है, तो ऐसे बालक जिनको सपोर्ट मतलब ये ना कुछ लोग फिंगर से हाथ से करके बात करते हैं, तो इस तरीके के बालक, ये सारे क्या है भाई, समावेशी शिक्षा के अंतर्गत आते हैं। तो ये कार्य क्षेत्र हो गया, इसको आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है, बहुत अच्छा। मैं आपको पॉइंट दे दे रहा हूँ। अब एक लास्ट पॉइंट देख लेते हैं, विशिष्ट शिक्षा और समावेशी शिक्षा के मध्य अंतर, ठीक है। विशिष्ट शिक्षा, विशिष्ट शिक्षा भाई जब, जब हम केवल स्पेशल एजुकेशन वाले बच्चों को एक साथ पढ़ाते हैं अलग से, तो वो स्पेशल एजुकेशन हो जाता है, विशेष शिक्षा हो जाती है। जब उनको साथ में सामान्य बालकों के साथ पढ़ाते हैं तो वो Inclusive education, समावेशी शिक्षा होती है। अब आइए, समावेशी शिक्षा तथा विशेष दोनों में बहुत अंतर है। विशेष शिक्षा जहाँ पृथक्करण की ओर ले जाती है, तो समावेशी शिक्षा एकाकीकरण पर बल देती है। दोनों में कुछ अंतर इस प्रकार है। विशेष शिक्षा पृथक करती है, अलग कर देती है, भाई स्पेशल वालों को अलग पढ़ाइए, और इंक्लूसिव क्या कहता है, सबको साथ में पढ़ाइए, सबका साथ, सबका एक साथ विकास। विशेष शिक्षा समावेश, देखिए विशेष शिक्षा प्राचीन प्रत्यय है, यह एक पुरानी कॉन्सेप्ट है, जबकि समावेशी शिक्षा क्या है भाई, मॉडर्न कॉन्सेप्ट है, एक नवीन प्रत्यय है, कॉन्सेप्ट है। यह पृथक्करण करता है, अलग करता है, जबकि समावेशी शिक्षा क्या करता है भाई, एकाकीकरण करता है, इंटीग्रेट करता है, एक साथ पढ़ाता है। यह भेदभाव पर आधारित है। भेदभाव का मतलब भाई वो सामान्य बालक अलग पढ़ेंगे, विशेष बालक अलग पढ़ेंगे, तो भेदभाव को दर्शाता है। यह भेदभाव रहित शिक्षा है, मतलब भेदभाव नहीं करता। यह संपूर्ण शिक्षा नहीं है, यह संपूर्ण शिक्षा नहीं है, केवल जिस स्पेशल में प्रॉब्लम होगी उसकी शिक्षा दे देता है, जबकि यह संपूर्ण मतलब संपूर्ण कैसे है भाई, नॉर्मल बच्चा भी वही पढ़ेगा जो बाधित बच्चा पढ़ेगा, तो ये संपूर्ण शिक्षा है। यह व्यावसायिक परिशिक्षण पर बल देता है, यह संपूर्ण विकास पर बल देता है। समावेशी शिक्षा संपूर्ण विकास पर बल देता है। समझ में आ रहा ना, बहुत आसान से टॉपिक यहाँ पे, बहुत आसान से शब्दों का यहाँ पे चुनाव किया गया है।
यह साधारण स्कूल प्रणाली से अलग होता है, यह साधारण स्कूल में प्रदान की जाती है, ठीक है, समावेशी शिक्षा। विशेष शिक्षा यह अवस्था अपंग बालकों को सामान्य बालकों से अलग करती है। यह व्यवस्था अपंग और सामान्य बालकों दोनों को एक साथ पढ़ाती है। यह केवल अपंग असमर्थ बालकों के लिए है विशेष शिक्षा, जबकि समावेशी शिक्षा इसमें सभी बच्चे शामिल होते हैं। विशेष शिक्षा, इस शिक्षा में बच्चों को हीन भाव से देखा जाता है, जबकि समावेशी शिक्षा में भाई सबको आत्मविश्वासी और सामाजिक बनाने में सहायक करता है, ठीक है। विशेष शिक्षा इसमें विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पृथक शिक्षण दी जाती है, जबकि समावेशी शिक्षा में विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को सामान्य बच्चों के साथ शिक्षण दी जाती है। विशेष शिक्षा इसमें विशिष्ट प्रशिक्षित अध्यापक चाहिए, जबकि इसमें सामान्य और विशिष्ट दोनों चाहिए, ठीक है, सामान्य और विशिष्ट दोनों चाहिए। तो ये हो गए कुछ अंतर, आप लिख लेंगे, बहुत अच्छा। बट चलिए, बस छोटा सा टॉपिक था, छोटे-छोटे वीडियोस में आपके लिए बनाया जाएगा। So thank you so much. इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि अब इस कॉन्सेप्ट को आप आसानी से लिख लेंगे, समझ में आ गया होगा। दोस्तों ये मेरे इंस्टाग्राम का अकाउंट है, फॉलो कर लीजिएगा, मुझे खुशी होगी। इतना फेमस नहीं हूँ तो 400 लोग होंगे फॉलो करने वाले, अगर आप फॉलो कर लेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। फेसबुक और ट्विटर का ये है, यहाँ भी इसको मैं यूज़ नहीं करता उतना, ठीक है, कभी-कभी यहाँ घूम आता हूँ, तो आप मुझे फॉलो कर लीजिएगा। किसी को नोट्स चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, वहाँ पे आके मुझे मैसेज करिए, मैं आपको नोट्स दे दूँगा। ये जो मैंने पीडीएफ बनाया पूरा भेज दूँगा। और इस, इस इंस्टा पे भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं यहाँ भी आपका जीमेल आईडी या व्हाट्सएप नंबर लेके भेज दूँगा। अगला टॉपिक होगा दोस्तों पीडब्ल्यूडी, विकलांग व्यक्ति अधिनियम 1992, पीपल विथ डिसेबिलिटीज़, विकलांग व्यक्ति अधिनियम, पीपल विथ डिसेबिलिटीज़ 1992, अगले वीडियो में हम देखेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। मैं आपसे आशा करता हूं कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, Inclusive education की अर्थ, परिभाषा, विशेषताएं, उद्देश्य और महत्व। उद्देश्य भी वही दोस्तों, समाज के साथ जोड़ना, एकाकीकरण लाना, आत्मविश्वास दिलाना, उनकी शिक्षा करना, संपूर्ण विकास करना। महत्व भी यही होगा, उनका क्या महत्व है। समावेशी शिक्षा और विशेष शिक्षा में अंतर आपने देख लिया। यहाँ से एक सवाल आपका Inclusive education में पक्का कर लीजिए, यहाँ से आपका एक सवाल यहाँ पे कंफर्म आपके एग्जाम में मिलने वाला है। तो चलिए, बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए, मुझे बहुत खुशी हुई यह वीडियो बनाकर। आशा करते हैं कि आपको भी खुशी हुई होगी। अगर हाँ, थोड़ा बहुत भी समझ में आया होगा तो वीडियो को दोस्तों ज़रा लाइक कर दीजिए, नहीं जुड़े हैं चैनल से तो सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए, अपने अन्य दोस्तों को शेयर कीजिए, घंटी दबाकर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आप तक मिल जाए। बहुत शुक्रिया दोस्तों, जुड़े रहिए चैनल से। कमेंट में अपनी राय प्रतिक्रिया जरूर, मुझे कमेंट में अच्छा लगता है, मतलब कमेंट पढ़ के आपका अच्छा लगता है, कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। सो जय हिंद, जय भारत दोस्तों।